हलो दोस्तों कैसे हो मैं हूँ अश्विन और स्वागत है आप सब का हिंदी चेस वीडियोज में दोस्तों पिछले वीडियो में मैंने आपको एडॉल्फ एंडर्सन की एक लाजवाब गेम दिखाए थी कि ब्लेक जो है वो एडॉल्फ एंडर्सन की चेक्मेट करने से सिर्फ एक ही मूँ दूर था और इसा लग रहा था कि जिससे एंडर्सन की जो है वो चेक्मेट हो जाएगी बट एक्चुली वो एक मूँ जो है वो बलेक को कभी मिली नहीं और इसके लिए एंडरसन नहीं उनका जो है रुक और क्विन दोनों सेक्रिफाइस कर दिये तो दोस्तो आई ये शुरू करते हैं गेम जो कि 1852 में खिले गए थी यहाँ पे एंडरसन के ओपनेंट है जीन डफरेंड और एंडरसन ने गेम की शुरूआद E4 से की and now E5, Knight to F3, Knight to C6, Bishop to C4 and Bishop to C5 and now B4 Evans Gambit so इस pawn sacrifice के पीछे white का idea ये होता है कि वो C3 खिलेगा और इस bishop पे जो है वो time gain करना चाहता है ताकि यह bishop जब move हो तब आप जो है आगे चल के castle करो and then D4 खिलो या फिर जो है directly D4 खिल सकते हो और अच्छा खासा जो है वो center gain करना चाहते हो यहाँ पे एंडरसन ने D4 खिला and now pawn captures on D4, castle and D3 जो है वो game में खिला गया दोस्तों यहाँ पे और कुछ option भी है जहाँ पे game जो है काफी complicated हो सकती है for example हम देखते है knight F6 जो की एक natural developing move है और साथ-साथ आप जो है वो castle prepare कर रहे हो और then game कुछ इस तरह से continue हो सकती है E5, say knight E4 and now rook to E1 so knight pair attack है and say knight captures C3 but then knight captures C3 और white जो है even अपना rook भी sacrifice कर सकता है bishop captures C3, bishop G5 so queen का defense करने के लिए अगर आप F6 खेलते हो then pawn captures F6 और यह discover check होगा on E1 then queen captures on E1, वो road discover check है दोस्तों वो काफे deadly prove हो सकता है so bishop G5 के बाद से आप knight E7 खेलते हो but then knight captures on D4 और अब जो है white अपना rook भी sacrifice कर सकता है, आप दोनों में से किसी भी rook को capture कर सकते हो most probably natural move ही है कि आप जो है active rook capture करो so E1 वाला rook but then दोस्तों यहाँ पे knight to F5, so threat है bishop captures E7 and winning the queen and से आप अपना bishop move करके उस knight को support करते हो but then knight captures on G7 जो है वो just winning है क्योंके king F8 के बाद simply queen F3 और यहाँ पे आप जो है checkmate को save ही नहीं कर सकते, even आप जो है और D5 खेलते हो then main person capture कर सकता है, उसके बाद checkmate की भी threat होगी and bishop captures E7 में जो है queen भी जा रही होगी, even pawn captures E7 में भी queen जा रही होगी so इसलिए castle के बाद क्या हुआ दोस्तों, actually जिन डेफरिन नहीं यहाँ पे game को complicated करना नहीं चाहा, उन्होंने खेला just D3, so वो यह ऐसी hope रहते रख रहे थे, कि शायद यहाँ पे bishop captures D3 आएगा in this case में D6 and knight F6 and castle जो है, वो quite possible है वो दोस्तों, Anderson जो है, वो सिर्फ और सिर्फ ब्लेक के king के लिए ही जाना चाहते थे so उन्होंने यहाँ पे खेला queen to B3 and now queen to F6, F7 pawn को जो है defend किया and now E5, so अगर आप यहाँ पे जो है, वो knight captures on E5 खेलते हो, but then rook E1 and then set D6, knight को आप support कर रहे हो, but then bishop to G5 and then queen to G6 and now knight captures on E5 है, वो दोस्तों just winning है, point यह है कि D captures E5 and then rook captures on E5, check and white की position दोस्तों यहाँ पे जो है, वो winning है point यह है कि bishop E6, then bishop capture E6, pawn capture E6 and then rook captures on E6 में जो है, यह queen जा रही है, और दूसरी है और अगर आप king F8 खेलते हो, then simply queen A3 में हम win हो रहे है, और उसी तरह से, आप यहाँ पे जो है, वो king 2 अगर D7 जाते हो, then bishop captures F7, queen पे attack, और यह जो bishop है, वो तो hanging है, so हम all in all conclude कर सकते है, कि rook captures E5, check के बाद white जो है, भी हो रहा था, so इसलिए game में क्या हो दोस्तों, E5 के बाद knight captures E5 नहीं खिला गया, क्योंकि उसमें rook E1 जो है, वो just deadly था, so game में, jane deferen ने खिला, queen to G6, and now rook E1 जो है, वो game में खिला गया, and now knight G to E7, bishop to A3, and इस position में दोस्तों, castle जो है, वो काफी ज़रूरी है, but यहाँ जो है, jane deferen ने खिला B5, so वो क्या करना चाते है, दोस्तों, यहाँ पे कुछ tempo जो है, gain करना चाते है, अगर आप bishop captures on जो है, B5 खिलते हो, then rook to B8, और बाद में, जो है, कुछ threat create हो सकती है, like A6, so यहाँ पे एंडर्सन ने, जो है, queen captures on B5 खिला, and now, simply जो है, rook to B8 आया, so queen पे attack है, and now queen to F4, so यहाँ पे क्या किया दोस्तों, कि zin deferen ने एक pawn sacrifice दे दिया, और सामने से जो है, इस diagonal पे जो pressure था, वो काफी कम कर दिया, and now bishop to B6, knight B to D2, and इस position में भी दोस्तों, यहाँ पे जरूरी black के लिए है, कि वो जो है, वो castle करें, but black ने खिला, bishop to B7, and now knight to E4, और दोस्तों, अब castle के लिए, जो है, काफी late हो चुका है, so यहाँ पे castle करते हो, but then bishop captures on D3, काफी dangerous है, threat है, knight F6, discover check, and then bishop captures on G6, so say queen to H6, आप खिलते हो, but then bishop to C1, queen पे attack है, queen to H5, and now knight to G3, और अब देख रहे हो, कि queen जो है, वो simply trap हो गई, alright, so game में किया हो, दोस्तों, knight to E4 के बाद, actually black ने खिला, queen to F5, but knight E4 के बाद, इस position में काफी जरूरी था, कि वो जो है, D2 खिला, and एक knight जब D2 पे capture करती है, and then वो castle के लिए जाए, but anyways, queen F5, and now bishop captures on D3, so same threat है, दोस्तों, इदर knight D6 check, or knight to F6 check, and queen win करने की, so game में किला गया, queen to H5, but knight to F6 check, actually queen H5 के बाद, position जो है, वो simply white के लिए यहाँ पर winning है, white, जो है, knight G3 के लिए जा सकता है, and say queen H6, but then bishop C1, queen E6, and bishop C4 के बाद, यहाँ पर, जो है, white को कुछ material मिल सकता है, क्योंकि आपकी queen, जो है, trap C है, so आपको, जो है, यहाँ पर knight to D5 खेलना पड़ेगा, and then knight to G5 के बाद, इस queen, जो है, वो इस knight का defense नहीं कर सकती, queen move होगी, then bishop captures on D5, जो है, वो just white के लिए winning है, but anyways, game में चलते है, जहाँ पर Anderson ने queen H5 के बाद, simply knight G3 केल के, जो है, वो piece win करना नहीं चाहाँ, उन्होंने खेला, दोस्तों, knight to F6, जैसे मैंने बोला था, कि Anderson जो है, यहाँ पर कुछ material win करना नहीं चाहते है, वो सिर्फ और सिर्फ black के king की, जो है, checkmate ही कर देना चाहते है, and now pawn captures on F6, he captures on F6, and now rook to G8, और यह जो है, जैन डेफरेंट की काफी बढ़िया move है, यहाँ पर वो almost threat दे रहे, queen to H3, या फिर queen captures on F3 की, और यहाँ पर Anderson ने जो है, rook to D1 खेला, और एक काफी बड़िया trick जो है, वो प्लान की, तो दोस्तों, यहाँ पर वीडियो पोस्ट कीजिए, और सोचिए, कि black को क्या खेलना चाहिए, ready, दोस्तों, एक्चुली game में क्या हुआ, कि जैन डेफरेंट जो है, वो Anderson की trick में फस गए, उन्होंने खेला queen captures on F3, उन्होंने यह सोचा, दोस्तों, यहाँ पर जस्ट एक ही मूँ में जो है, वो checkmate कर सकते है, क्योंकि ए G2 pawn जो है, वो pin है, बट हम देखते है, rook A to D1 के बाद, actually उनको खेलना चाहिए था, queen to H3, और जो D7 pawn है, उसका defense करना काफी ज़रूरी था, और हम देखेंगे कि defense करना क्यों ज़रूरी था, से, यहाँ पर rook A to D1 के बाद, queen captures F3, जो game में खिला गया, और एक मूँ में checkmate की threat है, बट अब, यहाँ पर Anderson ने खिला, rook captures on E7, तो दोस्तों, अगर आप जो है, king F8 पर जाते हो, then, rook captures on, जो है, वो D7 आ सकता है, और even rook 2, जो है, E3 आ सकता है, जिसमें इस bishop का discover check होगा, and then, rook captures F3, जो है, वो simple winning है, और से, king to D8 जाते हो, अब, then, दोस्तों, यहाँ पर, जो है, rook captures on D7 check, जो है, उसमें white win हो जाएगा, पोइंट यह है, कि अब, जो है, king to, से आप जाते हो, C8, but then, rook 2, D8 check, और आप देखो, अगर, rook से capture करते हो, then, यहाँ पर queen जा रही है, और उसी तरह, king से capture करते हो, then, bishop E2, discover check, रुक का, और यह queen, जो है, वो चली जाएगी, और अगर, दोस्तों, आप, जो है, वो knight से capture करते हो, but then, queen D7 check, जो है, वो simply winning है, point ही है, कि king captures D7 के बाद, bishop F5, और यह double check में, जो है, वो checkmate हो रही है, क्योंकिसे, आप जो जाते हो, king C6, then, bishop to D7, और, अगर, king, जो है, उसको आप E8 पे जाते हो, then, bishop to D7, जो है, उसमें भी checkmate हो रही है, but anyways, rook captures on E7 के बाद, यहाँ पे, जो है, king to F8, यहाँ तो king to D8 नहीं खिला गया, इस position में, net captures on E7 खिला गया, so, अब, जो है, bishop का रास्ता भी open हो चुका है, so, आपके पास, जो है, G3 जैसी भी कोई move नहीं है, कि यहाँ पे, अब, जो है, checkmate save करो, बर दोस्तो, black की, जो है, वो मन में ही रहेगी, क्योंकि अब, एंडर्सन ने खिला यहाँ पे, queen captures on D7, ला जवाब, queen sacrifice, king captures on D7, only move, and now bishop to F5, check, so, double check है, और देखें, यहाँ पे, bishop and rook, दोनों, जो है, वो जा रहा है, बट आप, किसी को भी capture नहीं कर सकते, और similarly, अगर आप king C6, जाते हो, इस position में, then bishop to D7, जो है, वो checkmate हो जाएगी, और उसी तरह से, दोस्तो, अगर आप यहाँ पे, जो है, E8 पे जाते हो, देन, यह game का continuation है, जहाँ पे, दो move में checkmate हो रही है, bishop to D7, check, king F8, and now bishop captures E7, जो है, वो checkmate है, तो दोस्तो है की नहीं, ला जोहाब, एंडरसन की यह game, जहाँ पे उनकी जो है, एकी मूँ में checkmate हो रही थी, बट उन्होंने जो है, वो मुका ही नहीं दिया, और उन्होंने जो है, लगातार पांच, चबरदस मूँ खेलके, सामने वाले की checkmate कर दी, तो दोस्तो है, कैसी लगी आपको एंडरसन की यह game, और आज का है वीडियो, आई होप मेरा वीडियो जो है आपको काफे पसंद आया होगा, पसंद आया है तो प्लीज इस चैनल को सब्स्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक दीजिए और अपनी कोमेंट देना बिलकुल ना भूले, तनिवाज जैहिंद, बाबाई,